हेलो फ्रेंड वेल्कम टू फ्रेंड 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 प्रेपरेशन यूटूब चैनल इस चैनल पर मैं लेके आता हूँ आपके लिए एजुकेशनल वीडियो इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ क्लास फिफ्थ ईवेस की बुक लुकिंग अराउंड से चैप्टर थर्टीन असेल्टर सो हाई इस चैप्टर का यह थर्ड पार्ट थर्ड पार्ट से पहले मैंने आपको इसका फ्रस पार्ट और सेकिंड पार्ट कंप्लीट करवाया था उम्मीद है आपने ये दोनों कर दिया है तो नीचे ये लिंक मैंने दे रख़ा है इसका डिस्क्रिप्शन में दोनों ही पार्ट आप देख सकते हैं जिसके अंदर मैंने कोशन नमबर वन से ले करके कोशन नमबर एट तक के कोशन आंसर एक्स्प्लीन किया है और इसे करवाया हुआ भी है और इसके वाले हैं कि people living on the top of the world याने कि इस topics हम लोग start करने वाले हैं चलिए start कर लेते हैं now was the time to climb higher loner had a tough time zigzagging alone narrow rocky mountain road at many places there were no road at all अब देखो इस story में ये जो गौरब जानी है और उसका जो बाइक है जिसका नाम उसके loner रखा हुआ है ये अपने loner के बारे में बता रहा है कि भी अब जो time है loner के लिए बहुत tough होने वाला है क्योंकि अब उन्हें उची उची चढ़ाईया चढ़नी है और उन जगह के बारे में बता रहा है ये जो रास्ते हैं बहुत narrow है और ये जो mountain वाला road है काफी rocky है यानि कि रास्ते में पत्थर बगेरा बहुत ज़्यादा है और कहीं कहीं ऐसी भी जगह है जहाँ पे कोई road भी नहीं है यानि कि ये बाइक चलाना यहाँ पे थोड़ा सा tough है तो वह सारी चीज़े यहाँ आपको बता रहा है अब एक जगह रस्ते में आता है जिसका नाम यहाँ बता जा रहा है कि ये चैंक टॉंग है और इस जगह की बारे में बताया जा रहा है ये जगह नॉर्मली जो जगह होता है सी लेबल से 5000 मीटर हाई है यानि काफी उचाई भी ये जगह है और इस जगह की बारे में further बताया जा रहा है it is so high that it is difficult to breathe normally क्योंकि ये उचाई वाली जगह है तो यह सास लेने में बहुत ज़्यादा problem होती है I had a headache and felt weak then I slowly got used to breathing in such air अब गौरब जानी बताता है कि इस जगह पे मुझे headache भी होने लग गया और मैं weak महसूस करने लग गया क्योंकि ये जो जगह है यहाँ सास लेने में problem हो रही थी जिसकी वज़े से इसे यहाँ बहुत सारी दिक होने लग गई लेकिन धीरे धीरे उसे सास लेने में जो problem हो रही थी वो slowly slowly ठीक होने लग गई और यह जो हवा यह थंडी हवा थी वहाँ उसने अपने आपको धीरे धीरे अरजस्ट करना start कर लिया था for many days we kept wondering in this area with not a single human being in sight no petrol pumps no mechanics only a clean blue sky and many beautiful lakes around और इस जगह पे जहाँ पे यह गौरब जानी घूम रहा है बताता है कि यहाँ पे एक भी आदमी मुझे देखने को नहीं मिल रहे थे और नहीं यहाँ पे petrol pump थे और नहीं यहाँ पे कोई भी mechanic था जो कि हमारी help कर सके यानि कि इस ऐसी जगह है जहाँ पे drive कर पाना या फिर bike riding कर पाना बहुत ही tough काम है क्य जोनर और आई केप मुविंग अहेड सडनली वन मौनिंग आई सव बिफोर मी अ फ्लैट घासी लैंड मैनी सिप्स एंड गॉट्स वर गेजिंग देर फॉर इन दे डिस्टन्स आई सो सम तैंट्स आई वंडरीं वंडर्ड हू लिव देर एन वाट दे वर दूइं इन दिस फार आउट प्लेस और काफी दिन बीद गये जब वो ट्रेवल करता गया आगे जाता चला गया फिर वो देखता है कि उसे कुछ घास वगरा यानि कि फ्लैट एरिया देखने को मिलता है जहां पर घास वगरा ओग रहे हैं और उहां पर उन्हें यह जो गोट वगरा है यान कुछ चीज़े देखने को मिलती है तो आप लोग भी ऐसा सोचने जरूर लग जाओगे तो वही चीज़ें यहाँ पर गौरब जाने भी सोच रहा है ठीक है अब इसके बाद हैं next topic आपके लिए find out और find out में आपके लिए यहां से question start हो जाते हैं और यह सबसे पहले आपके question number 9 क्योंकि second part में मैंने आपको question number 8 तक करवाया था इसलिए यहाँ पर हम लोग करेंगे question number 9 आईए पढ़ते हैं at what height is the place where you live अब देखो इस chapter के अंदर आपने एक जगह के बारे में जाना जिसका नाम है Chang Thang जिसकी height 5000 meter से भी above है sea level से आप question यह हैं कि आप जहां पर रहते हैं उस जगह के बारे में बताईए कि उसकी height sea level से कितनी है तो इस question को करने के लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे इस topic और question को note कर लेंगे जो 9th question है और उसका answer आप इस तरह से लिख सकते हैं कि I live in Delhi which is 214 meter above sea level देखो मैं दिल्ली में रहता हूँ इसलिए मैंने दिल्ली के according आप आपको answer लिखवाया है अगर आप किसी और place पे रहते हो तो यहाँ पर उस place का नीम यहाँ पर change भी आप कर सकते हो अपनी मरजी से और sea level से जो इसकी height है तो उस height को भी आप यहाँ पर change कर सकते हो यहाँ मैंने आपको दिल्ली का sea level से कितनी height पर दिल्ली है उसके according मैंने आप आपको answer लिखवाया हुआ है आप जिस state में रहते हो जिस city में रहते हो आप उस city का उस place का नाम यहाँ पर लिख भी सकते हो अगर आप answer change करना चाहते हो और साथ के साथ उसकी height है sea level से वो भी आप mention कर सकते हो ठीक है तो इस तरह के से आप question number 9 complete कर सकते हो उसके बाद next है आप इसने story के अंदर आपको बता है कि यह प्ले से काफी उचाई पर है और यहाँ पर सांस लेना बहुत difficult है ऐसा उसने क्यूं कहा था इसके बारे में आपसे question पूछा जा रहा है why से ठीक है तो जब भी why word आ जाए question में तो यहाँ आप समझ जाना कि आपसे reason पूछा जा रहा है तो इस question का answer आपको इस तरह से लिख सकते हो कि गौरब जानी said this because air usually become thinner to breathe when going to high जब भी आप उचाई वाले जगह पर जाते हो वहाँ पर क्या होता है जो हवा होती बहुत thinner हो जाती है और इस वज़े से हमें उचाई वाले जगह पर सास लेने में problem आती है तो आप यह mention भी कर स करते हो कि when going to higher altitude oxygen level would have gone down यानी कि जो oxygen होता है जिसे short में इस तरह भी लिखते हैं O2 oxygen ठीक है तो oxygen यहाँ पर कम हो जाता है और air बहुत thinner हो जाती है इस वज़े से ऐसी जगह पर हमें सास लेने में काफी दिक्कत होने लग जाती है तो इस तरह से आप question number 10 का answer लेख सकते हो इसक question में पूछा जा रहा है have you ever been to a hilly place where आप question में यह पूछा गया कि आप भी किसी hilly area में कहीं गए हो तो जगह का नाम बताओ ठीक है तो question number 11 भी आप note करोगे और इसके answer को आप कुछ इस तरह से लिख सकते हो कि आप गए हो तो answer लिखो कि yes आप कहा गए हो उस जगह के बारे म हूँ तो मैं Simla के बारे में लिख रहा हूँ आप किसी और जगह पे गए हो तो उस जगह के बारे में आप answer में लिख सकते हो कि कुछी hilly area में अगर आप कभी गए हो ठीक है तो उस जगह का नाम आप अपने answer में इस तरह से लिख सकते हो ठीक है तो इस तरह से आप question number 11 का answer complete कर सकते हो उसके बाद next है आपके लिए question number 12 और इस question में आप से पूछा जा रहा है at what height was it did you have any difficulty in breathing there जैसे मैं Simla के बारे में आपको लिख वा रहा हूँ ठीक है तो Simla के according में आपको answer लिख वा हूँगा अगर आप किसी और जगह पे गए है तो उस जगह के बारे में यानि उ question number 12 की answer से पहले question लिखेंगे और 12 का answer कुछ इस तरह से लिख सकतो yes breathing become difficult when I reach at a height of 2276 meter height कि देखो अब यह जो Simla है Simla के height के अगारिंग में बता रहा हूँ कि इसकी height इतनी है और इस जगह पे जब मैं गया था तो मुझे सांस लेने में थोड़ी बहुत problem हो रही थी तो आप य इससे भी ज़्यादा उचाई पे गए हो तो उस जगह की height है उसके according आप अपना answer लेख सकते हो ठीक है बहुत easy सा question है ज्यादा tough नहीं है ठीक है अच्छा इसके बाद next question है आपके लिए question number 13 इस question में आप से पूछा जा रहा है which is the highest place you have been to अब देखो बहुत सारी जगह हो सक plus है यानि कि 2000 से ज़्यादा इसकी height है जैसा कि हमने previous question के answer में लिखा था कि around 2276 meter height पे है यानि कि 2000 से थोड़ा ज़्यादा है तो इस question में यानि कि 13 question है इसमें आपको उस जगह के बारे में लिखना है जो अब तक आप जितनी भी जगह गए हो सबसे उचाई वाली जगह के ब रहा हूँ the height of place I have been was Nathula Pass और इसकी height कितनी है वो भी मैंने bracket में लिख दिया है कि 4310 meter इस height पे ये Nathula Pass है ठीक है इसके लाब अगर आप किसी पहाड़ी एरिया में गए हो या आपका गाउं वगेरा है या आप रहके आए हो तो उस जगह के बारे में अपने answer में लिख सकते ह यहाँ पर क्या करना है हमें उस जगह के बारे में लिखना है जहाँ पर भी आप गए हो और वो उचाई पर हो और उसकी height भी आप नीचे से जो भी है इस तरह से लिख सकते हो कि sea level से उसकी height कितनी है जैसे मैं नाथula Pass की बात करूँ तो 4310 meter है तो इस तरह से जितनी भी height हो वो आप यहाँ पर बता सकते हो ठीक है इतना करने के बार अब है next topic आपके लिए the चंगपा अब यह चंगपा क्या है एक जगह का नाम है ठीक है उसी के बारे में हम लोग यहाँ पर detail में पढ़ेंगे आओ पढ़ते हैं there I met Naam Yal and came to know about the चंगपा a tribe living in the mountain अब यह जो गौरब जानमी है यह आगे एक आदमी से मिलता है जिसका नाम यान है ठीक है और यह जो आदमी है यह एक जगह जगह का नाम है चंगपा जो की एक ट्राइब होती है उस ट्राइब के बारे में बता रहा है कि यह जो ट्राइब रहते हैं, यह जो ट्राइब है, इस ट्राइब के बारे में आपको बता जा रहा है, कि इस ट्राइब में सिर्फ और सिर्फ पांच जार लोग ही हैं, ठीक है, जो कि हिली एरिया में, मौंटीन में रहते हैं, दे चांग पास आर ओल्वीज ओन दे मूफ, विद देर गॉट्स आपने जानवरों के साथ, यानि कि यह कि एक जगह पे नहीं रहते हैं, भलकि एक जगह से दूसरी जगह पे हमेशा शिप और गॉट्स के साथ यह जानवरों के साथ हैं, या आपको यहाँ बताया जा रहा है, जैसे कि milk, wheat, meat, skin for the tent and wool for the coat and sweater यानि कि यह जानबर है जो इनकी जो skin है जैसे कि आप यहाँ देख रहे हो इनकी body पे जो hair है यह इन hair को use करके उनकी जो requirement है और पूरी हो जाती है इन जानबरों से उन्हें दूद पीने को लोगी मिल जाता है इनका वो meat बना के भी खा लेते हैं और इनके skin से सिर्व टेंट वगरा भी बना लेते हैं और जो sweater and salt और coat वगरा है यह जो wool एच चीजे हैं यह इनके body पे जो hair आ रहे हैं इनको use करके यह बना लेते हैं यानि कि यह उनके लिए एक तरह से खजाना है इस family has more animal it is considered more rich and important यानि कि जिस family में ज़्यादा जानवर होते हैं उस family को यहाँ पे rich consider कर लिया जाते हैं जैसे हम लोग बात करें जिसके पास पैसा ज़्यादा हो था हम उसे rich consider कर लेते हैं जैसा कि यहाँ आपको यह story के अंदर बताया जा रहा है आप लोगों ने पस्मीना सॉल या पस्मीना वूल के बारे में जरूर कही न कहीं सुना होगा जो कि पूरी दुनिया में बहुत फेमस हैं जैना यह जो एक तरह से ट्राइब है यह लोग क्या करते हैं अपनी live food के लिए इस animal के उपर पूरा dependent होते हैं और ये जो animals होते हैं इन्हें ठंडी जिगा पसंद है और ठंडी जिगा पे ही इनके जो hair है यानि कि जो body पे hair है ये अच्छे से grow कर पाते हैं और जिनसे ये लोग क्या करते हैं जो भी चीजे होते हैं जैसे woolen चीजे होते हैं जैसे पस्मीना शॉल पस्मीना स्वेटर ये सारी चीजे इनसे बनाते हैं और पूरी दुनिया में जो इसकी demand होती है उसे fulfill की जाती है तो गौरब जानी आपको स्टोरी के अंदर ये सारी बाते हैं बता रहा है चलिए अब आगे पढ़ते हैं और इस motorcycle का नाम तो आप जानते ही है कि loner है बट द चंग पास केरी everything that they own on their horse and जो इनके पास समान होता है चंग पास के बाद ये लोग क्या करते हैं अपने जो horse होते हैं और जिनकी याक होते हैं उनके ओपर अपना ये समान सारा carry करते हैं अब गौरब जानी तो अपने बाइक पे करी कर रहे हैं, लेकिन ये लोग जो गहे हैं, जो ट्राइव हैं, ये लोग क्या करते हैं, जो भी इनके पास animal होता है, उनके उपर ये अपना सारा समान करी करते हैं, क्योंकि वो लोग भी हमेशा move करते रहते हैं, इनके पास इस तरह से पैकिंग करके समान रखते हैं कि उन्हें अगर एक जगह से दूसरी जगह सिफ्ट करना है तो उसे ज्यादा टाइम नहीं टू एंड हाफ आर ही इने लगते हैं जिसमें कि अपने सारे समान को यह सेट कर लेते हैं और उसके बाद वह किसी भी जगह पे म होम्स आर रेड़ी यानि कि उन्हें अगर कहीं एक जगह से दूसरी जगह पे सिफ्ट करना है तो उन्हें जादा टाइम नहीं लगता है और वो लोग क्या करते हैं बहुत ही कम टाइम में ही अपना समान सेट कर लेते हैं और फटा-फट जहां भी वो जाना चाते हैं वो आ नामग्यान जो एक आदमी गौरवजानी को मिलता है वो अपने टेंट में इसे यानि की गौरवजानी को बोलता है कि यो आर मोस्ट वेलकम आप हमारे घर में आईए यानि उनके टेंट में उसे वेलकम करता है और यह जो टेंट हाउस होता है इन ट्राइव का उसे ये लोग रबो बोलते हैं और इस रबो में यानि उनके घर में ये लोग क्या करते हैं उसे बुलाते हैं और उसे वेलकम करते हैं यानि कि यहाँ जो थंडी हवा जो होती है जो बिल्कुँ परफिली थंडी हवा होती है उनसे यह जो स्व्ट अगरा की बनाते हैं स्ट्रॉंग होते हैं उससे यह क्या करते हैं अपने आपको प्रोटेक्ट कर पाते हैं यहाने यहां जो ठंड लगती है ठंडी हवा चलती है बरफीली हवा चलती है उनसे अपने आपको यहां वो लोग प्रोटेक्ट कर पाते हैं इस सौल से जो की वो पश्मीना शौल जिसे ह अब इसके बारे में बताया जा रहा है जो इनका घर है जो कि TENT के शेप में है ठीक है वो 2 feet deep ये लोग क्या करते हैं गड़ा कर लेते हैं और उसके बार TENT वगरा प्रोपर लगाते हैं और इसके अंदर वो कुछ टायम के लिए रहते हैं क्योंकि इनका भी कोई फिक्स जगा ही हैं ये लोग भी क्या गरते हैं हमेशा मूफ करते रहते हैं उसी के बारे में आपको बताया जा रहा है अब आपकी बुक के अंदर ना पस्मीना शॉल के बारे में थोड़ी सा बताया जा रहा है कि क्यों फेमस हैं थोड़ा से इसके बारे में पढ़ लेते हैं देखो ये है वो शॉल जिसे पस्मीना शॉल बोलते हैं आई ये इस पस्मीना के बारे में थोड़ा पढ़ते हैं The world famous पस्मीना, it is believed that a पस्मीना शॉल is as warm as six sweaters, it is very thin yet very warm, the gods from which the soft पस्मीना wool is collected are found on very high altitude of 5000 meter, in winter the temperature there drop below zero degree to minus 40 degree celsius, a coat of warm hair grown on the gods body which protect it from extreme cold, the gods shed some of their hair in summer and this hair is so fine that six of these would be as thick as one hair of yours अब इस पस्मीना शॉल के बारे में आपको बताया जा रहा है, ये जो पस्मीना शॉल है, इसके अदर इतनी गर्मी होती है, जितनी की six sweaters के अंदर होती है अगर आप छे sweaters एक बार में पहलो, इतनी गर्मी इस अकेले शॉल के अंदर होती है, और ये जो पस्मीना शॉल है, ये जिस 5000 meter high altitude पे जो जानवर रहते हैं, ठीक है, उनके hair से इसे बनाया जाता है, और इस जगह का temperature आपको बताया जा रहा है, जो कि 0 degree से minus 40 degree Celsius तक हो जाता है, और इस condition में ही ये goat वगरा जो है, इनके जो hair वगरा होते हैं, इनकी help से इसे बनाया जाता है, जो कि इस warm extreme cold weather में जो लोग होते हैं, उन्हें प्रोटेक्ट कर पाता है, यानि कि ये एक तरह से बहुत गरम कपड़ा होता है, जिसे कि वहां के लोग बना होते हैं, और अपने आपको protect करते हैं, तो उसी के बारे में आपको बताया जा रहा है, और इसके बारे में फर्दर ये भी बताया जा रहा है, ये जो hair होते हैं, जो got वगरा, जो जानवर वगरा होते हैं, उनके जो hair होते हैं, इतने पतले होते हैं, जैसे हमारे जो hair होते है इतने पतले की जैसे 6 अगर हम अपने बाल जो हमारे जो बाल होते हैं ठीक है उससे भी 6 ताइम में ऐसे कह सकते हो कि पतले ये हेर होते हैं यह नोर्मली जो हमारे बाल होते हैं हमारे बाल से भी जारा पतले होते हैं लेकिन हमारे बाल वगरा का इस्तमाल तो किसी जीज के अब देखो इस शौल के बारे में आपको बताया जा रहा है यह जो शौल है इसे कश्मीर वाला जो एरिया है यानि जो थंडा एरिया है वहाँ पर बनाया जाता है लेकिन इसे मसीन वगरा से नहीं बना सकते हैं इसलिए जो वेवर्स होते हैं वो लोग अब खुद से बनाते हैं मैनवली अपने हाथ से बनाते हैं और इस एक शौल को बनाने में 250 आर्स लग जाते हैं और यह जो काम है काफी लंबा प्रोसेस होता है बहुत जादा टाइम लेता है तो उसी के बारे में बताया जा रहा है कि यह शौल जो है एक इंबोडरी जो होता प्रॉसेस उसको complete करने वाला ही काम है, यानि हाथ से बनाया गया काम है, और इस काम को machine से नहीं किया जा सकता है, इस वज़े से भी यह जो shawl है, पुरी दुनिया में famous है, ठीक है, तो आज आप लोगों ने इस पश्मीना shawl के बारे में जाना, और आप लोगों ने कुछ question and answer भी complete कर लिए, इसके बाद जो next topic है, ठीक है, इसके बाद वाला topic, इसे हम करेंगे next chapter में, next part के दना chapter तो same रहेगा, but part different हो जाएगा, तो इसे हम करेंगे इसके fourth part में, ठीक है, third part में इतना ही, fourth part में मैं आपको यहां से start करूँगा, ठीक है, वीडियो को like कर दीजिए, ताकि एसी और वीडियो में आपके लिए लेकर आ सकूँ, और हाँ, चैनल friendship preparation को subscribe भी कर लेजिए, और bell icon प्रेस करिए, ताकि जब भी मैं वीडियो डालू, तो आपके पास notification receive हो सके, कुछ doubt है, कुछ पूछना चाते हो, तो आप मुझे Instagram पे follow कर सकते हो, मेरी ID है, at the rate Mr.Krishnashah, जो आप message करके अपने doubts वगरा मुझे से पूछ सकते हो, मेरा एक और channel है, मेरे नाम से ही है, यानि Mr.Krishnashah, इस channel को भी आप subscribe कर लीजिए, और bell icon प्रेस करिए, ताकि जब भी मैं यहाँ पर वीडियो अप्लोड करूँ, तो आपके पास notification receive हो सके, ठीक है, तो thanks for watching, जो आपके पास